हाय व्यूअर्स, haridwar में 2021 में होने वाले mahakumbh की तैयारियां जोरों से चलने लगी हैं। mahakumbh इस बार 12 साल बाद नहीं बल्कि 11 साल पर ही होगा। इसका कारण ग्रहों की स्थिति को बताया जा रहा है। जनवरी 2021 में शुरू होने वाले mahakumbh का पहला स्नान 14 जनवरी से शुरू होगा। वैसे तो mahakumbh में एक बार में 6 लाख से ज़्यादा लोग गंगा में डुबकी लगाते थे, लेकिन चाइना की मेहरबानी से कोविड के कारण इस बार एक बार में सिर्फ 1 लाख लोग ही डुबकी लगा पाएंगे। इसके लिए गवर्नमेंट ने 107 घाटों को तैयार किया है। सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखते हुए 1 मीटर दूरी बनाए रखने के लिए सिर्फ 1 लाख लोगों को पर डे परमिशन मिलेगी, जिनको कुंभ पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। बिना ई पास के लोगों को परमिशन नहीं मिलेगी। prayagraj के जैसे ही haridwar को भी भगवा रंग में रंगने की तैयारियां शुरू हो गई हैं। साथ ही साथ रेलवे भी mahakumbh स्पेशल 100 ट्रेनें चलाने की तैयारी में है। ये ट्रेन haridwar के साथ ऋषिकेश के नए रेलवे स्टेशन तक जाएगी, जिससे यात्रियों को ठहरने की ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियत मिलेगी। ऋषिकेश से कर्णप्रयाग की रेलवे लाइन भी बन रही है। अगर आपने हमारा ये वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आई बटन पर क्लिक कर कर ज़रूर देखें। कुंभ शुरू होने के पीछे एक पौराणिक कहानी है। जब देवताओं ने राक्षसों के साथ मिलकर समुद्र मंथन किया था तो अमृत कलश निकला। अमृत को लेकर दोनों में युद्ध हो गया। इस कलश में से अमृत की बूंदें 4 स्थानों पर गिरी, haridwar, नासिक, प्रयाग और उज्जैन। ये युद्ध 12 वर्षों तक चला, इसलिए हर बार 12 साल बाद एक mahakumbh जरूर होता है। पहला शाही स्नान 11 मार्च को होगा, महाशिवरात्रि के दिन। दूसरा 12 अप्रैल सोमवती अमावस्या के दिन, तीसरा 14 अप्रैल और चौथा 27 अप्रैल को होगा। कुंभ के पोर्टल पर अभी गवर्नमेंट की तरफ से कोई अपडेट नहीं है, काम अभी प्रोग्रेस में है। जैसे ही होती है उसको हम इस चैनल पे ज़रूर अपडेट करेंगे। उसके लिए आप चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन पे क्लिक। अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आपको पता ही है, like share and comment please ज़रूर करें। जय गंगा मैया, जय शिव शंभू।